अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी आजकल तो पिटाराबाजी लगी हुई है, खुद ही खुद को एक्सपोज करने में बहुत सारी बातें इसके वीडियो से ही एक्सपोज हो रही है और सारी बातों के ऊपर पॉइंट अपना रखेंगे। और प्लीज़ वीडियो को पहले ही लाइक कर देना और चैनल पे अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
स्पेशल वैसे इस वजह से भी अब्बू को तो छोड़ना था और स्पेशली आए थे zahid भाई के लिए कि zahid भाई का अभी जैसे मुस्तफ़ा का ऑपरेशन हुआ था अपेंडिक्स का, वैसे ही zahid भाई का हुआ, दो तीन दिन बाद ही हुआ था ना zahid भाई का।
तो जी देख लीजिए कि ये खुद बता रही है कि मुस्तफ़ा के दो तीन दिन के बाद में zahid भाई का ऑपरेशन हुआ है। जो इसका जेठ है उसके बाजू में जाके एकदम चिपक के बैठ के और फिर वीडियो बना रही है, कैमरा हाथ में दी, फिर बोली चलो मैं वहाँ पे बैठूंगी, फिर आप लोग बताना कि मैंने आप लोगों की हेल्प की हूँ, है ना, मतलब कि खुद के नंबर बढ़वाने के लिए। तो इसके ऊपर डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहली बात तो कि जैसे इसका मुस्तफ़ा है जो आठ घंटा स्विमिंग करके आ रहा है, ट्यूबवेल पे नहा रहा है, वजन उठा रहा है, कभी भी मैंने आ, सुनी ही नहीं कि उसकी कोई गोली दवाइयाँ चालू है या पिटारा ने उसकी कोई दवाइयाँ दिखाई होंगी कि देखो ये टाके सूखने की है, ये दर्द कम होने की है, ऐसी कोई भी दवाइयों का ना जिक्र हुआ और ना ही तो कोई फिक्र दिखाई दी कि ये फिक्र से उसको दवाइयाँ खिला रही होगी। आप लोग जाके है ना मेरा वीडियो ज़रूर देखना जो इसके बाद में मैं डालूंगी। तो वो वीडियो के अंदर राबिया कानी फिक्र से उसको बोल रही है कि दवाई खा लो, ज़्यादा बैठो मत, लेट जाओ, सो जाओ। और वो खड़ा था तो उसके खड़े रहने के तरीके से, उसके चलने के तरीके से साफ पता चल रहा है कि इसका ऑपरेशन हुआ है। और वहीं पे अगर आप लोग मुस्तफ़ा को देखोगे ना तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि उसका ऑपरेशन हुआ है। जिस दिन वो हॉस्पिटल से वापस आया उसके दो दिन के बाद से कहीं से भी नहीं लगा कि उसका कोई ऑपरेशन हुआ है। तो यहाँ पे ये खुद को ही एक्सपोज कर रही है ये बता के कि zahid भाई का ऑपरेशन हुआ है और मुस्तफ़ा का जो इसने नाम लिए तो यहाँ पे ये साबित हो रहा है कि मुस्तफ़ा का ऑपरेशन नहीं हुआ है। दूसरी बात के ये बोल रही है ना कि हम इसको देखने के लिए भी आए हैं कि इसका ऑपरेशन हुआ है, तो फिर मुस्तफ़ा को देखने के लिए क्यों नहीं आए? चलो इन लोग क्या तो समझ सकती थी कि इसका ऑपरेशन हुआ था तो ये नहीं आया, इसकी बीवी नहीं आई, लेकिन दूसरे जो ख़ानदान वाले हैं जो मीटअप पे आ जाते हैं, जो बर्थडे पे आ जाते हैं, जो ये सब करने के लिए आ जाते हैं, अय्याशियाँ करने, सेलिब्रेट करने, खुशियों में आ जाते हैं, तो वो लोग क्यों नहीं आए देखने? क्यों नहीं आए? क्योंकि कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, इसके लिए वो लोग नहीं आए। तीसरी बात के ये जो बोल रही है कि जैसे दज्जाल ने बोला कि आपने हमारी बहुत हेल्प की है, तो बोल रही है कि नहीं आप हमारे भाई हो, मतलब ये यहाँ पर जताना चाहती है कि मैंने इनको कुछ दी हूँ, मैंने इनकी कुछ हेल्प की हूँ। तो पिटारा जितना तूने दी होंगी ना उससे दस गुना ज़्यादा ना इन लोगों ने तेरे गुनाह को छुपा छुपा के रखे, तेरे झूठ में तुझे सपोर्ट करते, कौसर को गंदा करने में इन लोगों ने सपोर्ट की है। जब तूने जीजा के साथ में मुंह काला की तो ये लोग तेरे पर्दा डालते बैठे थे। जब तूने एजाज वाला कांड की थी ना तो ये लोगों ने अपना मुंह बंद करके बैठे हुए थे, समझ आई। और आज भी इन लोगों ने आके अभी तक के मुंह खल-, खोल के तेरा गंद वाइटी पे नहीं बताए। तो वो सबको अगर कंपेयर करेंगी ना तेरी दो कौड़ी से, तो वो तेरी दो कौड़ी है ना, दो कौड़ी की ही रहेंगी। तो आके तू ये तो जता देती है कि मैंने इनकी हेल्प की हूँ, है ना, लेकिन तू ये नहीं जताती है कि इन लोगों ने मेरी कितनी ज-, चीज़ें ढाक के रखी है, कितनी चीज़ों, कितने गंद, कितने गुनाह के ऊपर पर्दा डाल के रखे है। हालांकि ये लोग खुद भी गुनाहगार है, खुद भी इन लोग बहुत बड़े क्रिमिनल है, और जाहिर सी बात है कि क्रिमिनल क्रिमिनल के गुनाह तो ढकेंगा ही ना। तो यहाँ पे आप इस तरह से एहसान जताना कि मैंने बहुत बड़ा कोई तीर मारी हूँ, तो पिटारा तो किसके लिए कितना करती है ना, हमें बहुत अच्छे से पता है। बाकी हाँ तेरी बहुत सारी बातें हैं, तेरे बहुत सारे कांड है, तेरे बहुत सारे गुनाह है जो इन लोगों ने छुपाए हैं, और उसके लिए तू इनको ये चीज़ें देती है ताकि इन लोग अपना मुंह बंद करके रह सके। आए दिन तू इनको जो देती है ना वो मुंह बंद करने के लिए देती है, तू इनको, अ, क्या बोलते हैं, रिश्वत देती है। हाँ, और वो रिश्वत अगर तू इनको ना देना तो ये लोग तुझे ब्लैकमेल करते हैं। तो आके ये जताने की ज़रूरत नहीं है कि तू इनकी हेल्प कर रही है, तू हेल्प नहीं कर रही है तो उनका मुंह बंद करने के लिए उनको पैसा देती है। ये बात भी हो गई क्लियर। अगर के पिटारा इनको ना देना तो इनकी वीडियो आना शुरू हो जाती है, याद है ना, कोई ना कोई थंबनेल, कोई ना कोई टाइटल ऐसा लग जाता है कि फिर पिटारा है ना इनको देने पे मजबूर हो जाती है। दूसरी बात कर लेते हैं ट्यूबवेल की, जहाँ पे पिटारा जाके नहा रही थी अपना दुपट्टा फेंक के, जो कि इसको आदत है हमेशा ही ये यही करती है, दुपट्टा आंग पे से फेंक देती है, पूरी गीली हो के अपनी ऑडियंस को दिखाती है और उनको पता नहीं क्या दिखाना चाहती है। इसको क्या समझ में आता है कि मैं ऐसा गंद करूंगी ना तो लोग मुझे देखने के लिए आएंगे। तो थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए पिटारा तेरे को। एक बात तो यहाँ पे आप लोग ये देख लो कि मुहर्रम के दिन चल रहे थे, ठीक है, मुहर्रम की दसवीं नौवीं को इस तरह से ये गलीच हरकत करना। वैसे तो इसने मुहर्रम के एहतराम में अपना टूर कैंसिल तो की नहीं, हालांकि ऐसे इन दिनों में ना लोग घर में से निकलते नहीं है, कहीं जाना, घूमने जाना, सेलिब्रेट करना, शादी ब्याह, ये सब तो बहुत दूर की बात है। वो लोग अपना घर ही नहीं छोड़ के निकलते हैं, घर है ना, मतलब घर के अंदर ताला नहीं लगाते हैं, घर बंद करके नहीं निकलते, घर छोड़ के नहीं निकलते। इन दिनों को हर एक मुसलमान मनाता है, लेकिन इसने वो एहतराम तो नहीं की नहीं की, लेकिन इन दिनों में ये जाके ट्यूबवेल में नहा के दिखा रही है कि देख लो मैं कितनी हसीन लग रही हूँ। पिछले साल भी जून के महीने में तीस जून और उनतीस जून का अगर आप लोग इसका वीडियो देखोगे, मैंने थंबनेल पे पिक्चर लगाई हूँ, जाके देख लेना। ये यही दिनों में ना नहा रही थी, पाइप को अपने सीने के अंदर घुसेड़ के, और ये नहा के अपना जिस्म नुमाया कर रही थी। इन्हीं दिनों की बात है, पंद्रह बीस दिन का, पंद्रह दिन का फ़र्क है खाली, चौदह पंद्रह दिन का ऐसा कुछ फ़र्क के तौर पे। ये पिछले साल भी गांव में अपने भाई के घर में पाइप से नहा के अपना जिस्म नुमाया कर रही थी, और अभी कुछ दिन पहले ये फार्म हाउस पे जाके नहा के दिखा रही थी। मतलब ये क्या दिखाना चाहती है। फिर कुछ लोग बातें कर रहे थे कि सलमा ने इसके होठ फिलिंग करवाई है, तो क्या सलमा खुद तो ऐसे नहाती नहीं है, तो वहाँ पे जाके जो इसने नहाने का सिलसिला शुरू की थी, क्या वो भी सलमा ने करवाई थी? और सलमा ने करवाई थी तो सलमा ने खुद क्यों नहीं की? तो थोड़ी सी उन लोगों को भी मैं गैरत दिलाना चाहूँगी कि अपनी मालकिन की ना गलत चीज़ों के ऊपर भी आवाज़ उठाना सीखो। और अगर ये सही कर रही है, तुम लोगों को लग रहा है, तो फिर तुम लोग भी करके दिखाओ, तुम लोग भी सेम हरकत करो अगर ये सही कर रही है तो। तो इसके लिए पिटारा तेरे ऊपर लख दी लानत, ये जो तूने हरकत की है ना नहा के दिखाने वाली, लख दी लानत तेरे ऊपर। क्यों राबिया नहीं कूदी अंदर, क्यों उसने वीडियो नहीं बनाई, क्यों उसकी जवान बेटियां नहीं कूदी, लेकिन तू कूद गई क्यों? क्योंकि यारों को दिखाना है, है ना। वीडियो को पता नहीं कहाँ तेरे को भेजना है कि तुझे बहुत व्यूज आ जाए अपने जिस्म नुमाया करने से। सच्ची में लख दी लानत तेरे ऊपर। बाकी ये जो अपने जेठ के साथ में बाइक पे बैठ के जा रही थी, वैसे तो बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन इनके ख़ानदान के लिए बड़ी बात है, क्योंकि इसके साथ में भी इसका टाका भिड़ चुका है और इनके घर में बहुत लफड़े झगड़े भी हो गए। उसके बाद में राबिया कैसे इतनी मतलब छूट छोड़ सकती है कि हाँ तू इसके साथ में बाइक पे बैठ के निकल जा। फिर कल को कोई कांड उठ के आएगा, फिर ये बोलेंगी हाय हाय मेरे हस्बैंड के साथ में इसने गलत काम कर ली। तो है ना थोड़ा सी है ना इन चीज़ों को है ना तुम लोगों को सोचना चाहिए। जो अपनी सगी बहन के हस्बैंड को नहीं छोड़ी, तो इसके साथ में तो पहले भी इसने कांड कर चुकी है, तो ऐसा ना हो कि तुम्हारे हस्बैंड के साथ फिर से कांड हो जाए। तो राबिया कहानी थोड़ा सी ना अपने हस्बैंड के ऊपर ना सही, पिटारा के ऊपर है ना नजर रख और डाउट किया कर। पिटारा बहुत अच्छी नहीं लग रही थी जेठ के साथ में बैठ के जाते हुए, लानत तेरे ऊपर इसके लिए भी। चाहता गोचू तो बच्चों को वहां पे छोड़ के वापस इनको लेने आ सकता था ना, लेकिन इसने वेट नहीं की, इसने उसको कॉल करके बुलाई नहीं कि तू आ जा करके, नहीं ऐसे तो ये उसको उंगलियों पे नचाती है, लेकिन इस इधर पे बाइक पे बैठ के जाने का इतना शौक था इसको कि इसने उसको नहीं बुलाई और खुद बाइक पे बैठ के चली गई। बताओ भाई। चलो सब चीज़ें तो ठीक थी, ठीक नहीं मतलब कि सब चीज़ों को छोड़ते हैं। मुझे ये नहीं समझ आया कि पिटारा ने ट्यूबवेल के पास में कहाँ पे kapde change किए, क्योंकि वो नहाने के बाद में गीली हो गई थी, उसके बाद में उसके आंग पे कोई और कपड़ा नजर आया, तो वो कहाँ पे जाके चेंज की, ये मुझे नहीं समझ आई। अगर आप लोगों को पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना।
अच्छा भाई, अब बात कर लेते हैं कि इसके भाई ने मस्जिद के पास में इसको लेके गया, बल्कि यही नहीं लेके गई मेरे को तो लगता है। अच्छा, वहाँ पे इसने बहुत सारे ब्लंडर मारी। पहले तो इसने बोली कि यहाँ पे मेरी अम्मी का घर था, एकदम मस्जिद के इसने पीछे ही दिखाई कि ये मेरी अम्मी का घर था। फिर बाद में इसने बोली कि यहाँ पे हम लोग आम तोड़ते थे, मेरे अब्बू बाइक पे लेके आते थे। तो दो बातें इसने यहाँ पे की जो कि झूठ थी, ठीक है, दोनों झूठ बातें इसने की है। सच क्या था उसमें से, झूठ क्या था, ये तो पिटारा खुद क्लियर करे, क्योंकि ये भूल गई पहले ये बोल के कि ये हमारा घर था, हम लोग यहीं रहते थे। फिर जब आम का पेड़ दिखाई तो इसने बोली आम का मतलब वहीं पे बाजू में ही था आम का पेड़, वही मतलब उतने में ही था। और इसने बोली कि आम के पेड़ पे से जब हम आम तोड़ने आते थे तो अब्बू हमें बाइक पे लेके आते थे। तो ये कितना झूठ बोल रही थी, कितना ब्लंडर मार रही थी। एक बात तो इसकी यहाँ पे पकड़ी गई। दूसरी बात, ये मस्जिद दिखा रही थी और बोल रही थी अंदर तलक के ये मस्जिद के घुसी, ये कैमरे अंदर अंदर तलक के लेके गई। और मस्जिद दिखाने का मेन रीज़न यही था कि ये मस्जिद के नाम पे फंड मांग रही थी। और आप लोगों को पता ही है इतना जल्दी इतना सब इसने जो बनाई है, जैसे कि बहुत सारे प्लॉट लेना, बहुत सारे घर लेना, इतने सारे टूर करना, आए दिन ये शॉपिंग वो शॉपिंग, ये सारा कुछ करना इतना इजी नहीं था। चैनल से नहीं ये हुआ है। इतनी सारी गाड़ियाँ जो इसकी रेंट पे चल रही है, आए चार दिन में, छः दिन, छः महीने में, चार महीने में ये जो गाड़ियाँ लेती है, ये सब है ना चैनल से नहीं बना है, ये सिर्फ और सिर्फ फंडिंग से बना है। और यही सारी ये हरकतें शुरू से करते आई है। कभी तो ये बेटे के बर्थडे के नाम पे, तो कभी घर के नाम पे, तो कभी किसके, तो कभी किसके नाम पे, ये हमेशा पैसे लेती है लोगों से और जताती ऐसे है कि जैसे मैं चैनल से अर्निंग कर रही हूँ। नहीं, ये चैनल से अर्निंग नहीं कर रही है, ये फंड लेती है शुरू से लेके आज दिन तलक के। अब आप लोग ये बताओ, जो बीच में केस के नाम पे बताया जा रहा था कि लोगों ने पैसे दिए, केस के लिए लोगों ने पैसे दिए, तो क्या वहाँ पे केस के लिए पैसे देना लोगों का बनता था? जब केस इसका था, इसके वजह से हो रहा था, इसके कंट्रोवर्सी के वजह से हो रहा था, तो फिर केस के लिए पैसा लोगों से क्यों लिया गया? तो वो भी एक फंडिंग थी जो कि एक्सपोज भी हुई, आप लोगों ने सुना भी सारा कुछ। और अभी ये आ गई है मस्जिद के नाम पे फंडिंग करने के लिए। हालांकि ये मस्जिद के नाम पे तीन साल से इसकी भाभी पैसे ले रही है, फंडिंग खा रही है, मस्जिद बनाने का है, मस्जिद बनाने का है। जाके आप लोग अगर झाड़ू वाली चुड़ैल की वीडियो देखोगे ना, तो शुरू से अभी तलक के वो मस्जिद के नाम पे ही फंडिंग ले रही थी। अब आप लोग खुद सोचो कि मस्जिद के नाम पे तू फंडिंग ले रही है तो अभी तलक के मस्जिद क्यों नहीं बनी? ऐसा तो है नहीं ना कि महल बनाना था वहाँ पे, नहीं, बस हल्की फुल्की सी रिपेयरिंग ही तो करनी थी। तो वो तो मेरे ख्याल से कब की हो जानी चाहिए थी। जितना झाड़ू वाली चुड़ैल ने ली है, रोज मस्जिद के बाहर झाड़ू मार मार के दिखाना और फिर ये बोलना कि यहाँ की दीवारें गिरी है, वहाँ की गिरी है, ये है वो है, और आए दिन ये पैसा लेती है। जैसे राबिया काणी लेती है लोगों के नलके के नाम पे, तो कभी मस्जिद के नाम पे। और मस्जिद के नाम पे राबिया काणी ने कितने पैसे लिए ना, उसका तो मैंने खुद देने वाली के मुंह से भी सुन चुकी हूँ। उसने इसके लिए आके वाईटी पे नहीं बताई क्योंकि उसने अल्लाह की रज़ा के लिए दी थी। लेकिन इन लोगों ने देखो राबिया काणी का आज आप लोग घर देख लो, जो घर में वो रहती थी वो घर देख लो और अभी का घर देख लो, तो वो नलके के पैसे कहाँ लगे आप लोगों को खुद ही नजर आ जाएंगे। झाड़ू वाली चुड़ैल को आप लोग देख लो, इतना इसने गोल्ड बना के रखी है और घर अपना वही दिखाती है कि घर बना हुआ अच्छा दिखा दूंगी तो फिर लोगों को पता चल जाएगा कि हमारे हालात ठीक हो गए, तो फिर लोग क्या करेंगे, हमें देना बंद कर देंगे, है ना। इसीलिए वो ज़मीनें ले रही है, वो मवेशी ले रही है, वो गोल्ड ले रही है और घर में पैसा नहीं लगा रही है। हाँ, मैंने सुनी हूँ छुप छुप के घर भी बनाया जा रहा है, जो कि ये दिखाती नहीं है। तो जब तीन साल से मस्जिद के नाम पे जो चंदा लिया गया है, वो जब तो मस्जिद नहीं बनी तो अभी क्या बन जाएंगी। हम्म और पिटारा, जितना तेरा पैसा ट्रेडमिल में खरीदने में लग गया ना, जितना ड्रोन कैमरा खरीदने में लगा था, जितने का तू फोन यूज करती है ना, उतने में वो मस्जिद बन सकती है आराम से। तो तेरा ये डायलॉग मारना वहां पे बनता ही नहीं था कि मैं और फारूक भाई मिल के बनाएंगे। कुछ करोड़ों की तो बनेंगी नहीं ना, जो दोनों को मिल के बनाना पड़ेगा। जब तू इतना पैसा मुंह बंद करने के लिए लोगों को बांट सकती है तो तू थोड़ा सी पैसा मस्जिद में नहीं लगा सकती है? तू तेरा जो ड्रीम हाउस बना रही है, तूने खुद अपने मुंह से बोली कि करोड़ों लगेंगे उसमें, तो ये करोड़ों रुपए में से कुछ पैसा निकाल के तू मस्जिद में नहीं लगवा सकती? तू जानबूझ के वहां पे ये बोल रही है कि मैं और मेरा भाई मिल के बनाएंगे, तो इतने पैसे तो मस्जिद में लगने वाले नहीं है कि दो तीन जने मिल के, मतलब कि तू ये हिंट दे रही है कि मुझे भी पैसे भेजो और मेरे भाई को भी भेजो, है ना, मस्जिद के नाम पे। अरे लख दी लानत पिटारा तेरे ऊपर कि तू इतनी गिर गई है कि तू अब मस्जिद के नाम पे फंड लेना चाहती है। तेरे ऊपर लख दी लानत है। और खुद ही बता रही है कि जो लोग भी, अब ये देखो हिंट कितना अच्छा दे रही है, जो लोग भी मस्जिद के काम में पैसा लगाएंगे ना तो उनकी आखिरत में मतलब कि अ, अल्लाह के घर पे उनका एक घर बनाया जाएगा। यहाँ पे इसका दिमाग चेक करो, ये कितना दिमाग लगा रही है। ये देने वालों को बता रही है कि तुम लोग दो, तुम्हारा अल्लाह के घर पे एक घर बनाया जाएगा, उनको हिंट दे रही है ये। तो पिटारा वही चीज तू अपने ऊपर लागू कर लेती, हाँ तू ही बना देती, तेरा ही घर बना लेती अल्लाह के अ, घर के पास, मतलब अल्लाह तेरा घर एक जन्नत में बना देता। तो तूने अपना अच्छा छोड़ के दूसरे का अच्छा करने की कोशिश की। मुझे तो हंसी आ रही है इसके गेम के ऊपर, इसके दिमाग के ऊपर कि कितना दिमाग लगाती है ये औरत।
जबकि ऐसे कामों के लिए तो बताना भी नहीं चाहिए। बोलते हैं ना एक हाथ से दो तो दूसरे को पता भी ना चले। इस तरह से इसको चुपचाप मस्जिद का काम करवा देना चाहिए था कि ये अल्लाह की राह के लिए कर रही है। लेकिन जो औरत रोज़ा खुलाते टाइम पे दूसरे के पैसे लगाती है, दूसरे की मेहनत लगाती है और खुद ये डायलॉग मारती है कि अल्लाह मुझे देगा ना तो मैं रोज़ा खुलवाऊंगी, तो वो औरत से क्या ही उम्मीद की जा सकती है कि वो अल्लाह के घर में पैसा लगाएंगी। और ये मस्जिद है ना, इन लोगों ने सिर्फ और सिर्फ इसीलिए रखे हैं ताकि लोगों से पैसे ऐंठ सके। इन लोग गांव वालों से भी पैसा लेते थे ये मस्जिद के लिए। यकीन नहीं आएगा आप लोगों को, लेकिन ये बात फैक्ट है कि इन लोग गांव वालों से भी इस मस्जिद के नाम पे पैसा लेते थे पहले, अब इन लोग वाईटी वालों से ले रहे हैं। तो जो लोग भी इन चीज़ों में पढ़ते हैं ना, तो थोड़ा सी सोच समझ के ही पढ़ना, क्योंकि इन लोग है ना सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए मस्जिद दिखाते हैं, लगाते नहीं है। इन लोग अपने घर बनाते हैं, अपनी ट्रिपें करते हैं, अपनी अय्याशियाँ करते हैं, अपनी गाड़ी खरीदते हैं, गोल्ड खरीदते हैं, ना कि ये लोग मस्जिद में पैसा लगाते हैं। जो मस्जिद तीन साल में नहीं बनी, अब पिटारा के बोलने पे बन जाएंगी। जबकि पिटारा को तो इतना पैसा है इसके पास में, इतना पैसा है कि ये थोड़ा सी बोलते हैं ना, अ, दरिया में से एक मग्गे के जितना अगर ये निकाल लेती ना तो मस्जिद बन जाती। कौन सा पाँच छह माले की बिल्डिंग खड़ी करनी है, रिपेयर ही तो करना है, कितना लग जाएगा आप लोग खुद सोचो कितना लग जाएगा। तो ये तो आराम से करवा सकती थी जितना ये कमाती है, लेकिन इसने क्या की, ऑडियंस से पैसा मांगी। अरे भाई इतनी से काम के लिए दोनों भाई बहनों को पैसे लगाने पड़ेंगे। वाह कितना झूठ बोलती है पिटारा। इतनी सी मस्जिद है, उसको रिपेयर करने के लिए दोनों जने को पैसे लगाने पड़ेंगे तब ये मस्जिद बनेगी। कितना अच्छा गेम खेली ना तूने फंड मांगने के लिए। तो जो लोग भी इन सब चीज़ों में, अ, इनकी बातों में आते हैं ना, तो वो लोगों को आंखें खोलना चाहिए और इन सब बातों में ना आके ना इनको इनकी औकात में रखना चाहिए। आप लोग खुद भी सोच सकते हो कि जितना पिटारा अय्याशी करती है ना, आप सोचो कि ट्रिप पे जा रही है, कितने पैसे लगे होंगे, तो क्या उसमें से ये मस्जिद नहीं बनवा सकती थी? ये जो इसने ट्रेडमिल ला के एक कोने में फेंक दी है, वो नहीं खरीद के अगर मस्जिद में पैसा लगाती तो। और पहली बात तो वो नहीं खरीद के लगाने की भी जरूरत नहीं है, इसके पास इतना पैसा है ना कि ये अगर मस्जिद में थोड़ा सी लगा देंगी ना तो इसका कोई ट्रिप नहीं रुकेगा, कोई अय्याशी नहीं रुकेंगी, कुछ नहीं रुकेंगी। ये मस्जिद बताने का मेन रीज़न ही सिर्फ और सिर्फ ये था कि ये लोगों से पैसा मांगे, ये मस्जिद के नाम पे पैसा मांग रही थी। और वो उसका बेवड़ा भाई जो दिन रात शराब के नशे में रहता है, जो जिसको इतना होश नहीं रहता है कि मेरी बीवी कौन है और बेटी कौन है, उसको मस्जिद की फिक्र हो रही है। बताओ आप लोग खुद। अब यहाँ पे दोनों भाई बहन ने एक्टिंग की है, क्यों? क्योंकि बीवी ने तो जो, अ, बेवड़े की जो बीवी है वो तो तीन साल एक्टिंग कर करके पैसा ऐंठ ऐंठ के थक गई है, अब वो कैसे बोल सकती है। और मुझे ये भी नहीं समझ आता है कि जो लोगों ने पहले ही दे चुके हैं मस्जिद के नाम पे, वो लोग क्यों नहीं आगे आते हैं, वो लोग क्यों नहीं आके बताते हैं कि भाई हमने दिए। पर्सनल में तो आके मेरे से कितने जने बता के गए, लेकिन वाईटी पे क्यों नहीं आते? फिर ये लोग गुंडागर्दी पे आ जाते हैं ना, उनको बोलते हैं कि तुम लोग तो हमारे हस्बैंडों के चक्कर में थे, और पता नहीं क्या क्या कहानियाँ उनके नाम पे बना देते हैं, जिसके डर के मारे वो लोग नहीं आते। लेकिन उनको हिम्मत करके आना चाहिए और सच बताना चाहिए कि ये मस्जिद के नाम पे हमने पहले ही पैसा दे चुके हैं। बाकी अब्बू की याद आ गई भाई, कब्र पे भी चली गई पानी डालने, फूल डालने। अब देख लो, वो अगर आप लोग इसके अब्बू की कब्र देखोगे ना तो उसके ऊपर फूल नहीं था, मतलब कि एक्टिंग के लिए फूल डाला जा रहा था। अगर के चलो पिटारा तो जब गई है तभी डाली है ना, लेकिन वो बेवड़े का तो फूल वहां पे पहले से रहना चाहिए था। अगर उसको इतनी मोहब्बत है मस्जिद से, अपने बाप की कब्र से, तो वहां पे फूल नजर आना चाहिए थे कि चलो भाई बहन जब आएंगी तब आएंगी तब डालेंगी। मैं तो मेरे बाप की कब्र पे फूल डाल के आऊं, मेरे बाप की बरसी थी तो। वैसे बरसी नहीं थी, ये सब झूठ बोल रहे हैं लोग, जितने भी लोग बोल रहे हैं ना झूठ बोल रहे हैं। इसके बाप की बरसी अभी नहीं थी, लेकिन हाँ जो इन लोगों ने एक्टिंग की है कि हाँ हमने तो बरसी की है, हम तो कब्र पे गए फूल डालने के लिए गए। और ये जो फूल का भी ये बता रही थी ना कि मुहर्रम है तो फूल बिक रहे हैं, तो लानत पिटारा तेरे ऊपर कि तेरे को ऐसे टाइम पे भी सूझ रहा है घूमना फिरना, है ना। तेरे को पता भी है मुहर्रम के वजह से फूल बिक रहे हैं, लेकिन फिर भी तू ट्रिप करने के लिए निकली हुई है, लानत तेरे ऊपर। तो बस ये जो फूल बिक रहे हैं, और इसके बाप की अगर बरसी थी तो वहां पे ऑलरेडी फूल रहना चाहिए था, बेवड़े को जाके एक दिन पहले ही फूल डाल के आना चाहिए था, जो कि हमें नजर नहीं आया। इससे पता चलता है कि इन लोगों ने बाप की बरसी के नाम पे, कब्र के नाम पे भी ना सिर्फ और सिर्फ कंटेंट बनाए सिंपैथी लेने के लिए कि देखो हम कितने अच्छी औलादे हैं जिनको तीन साल में याद नहीं आई बाप की बरसी, अब इनको याद आ गया कि बाप की बरसी भी मनानी होती है। हालांकि देख लो घोंचू हर साल मनाता है अपनी माँ की बरसी, लेकिन पिटारा ने पहली बार मनाई है। तो किस तरह से ये लोग मरहूमों को और मरे हुए बाप को भी यूज कर लेते हैं ना, इनकी जलालत देख लो आप लोग। बाकी देखते हैं कि कहाँ घूमने जाती है, कब निकलती है। वैसे तो जूते बहुत पड़े हैं इसको, कमेंट में लोग बोल रहे हैं कि मुहर्रम किए बिना तो घूमने निकल गई, तेरे पे लानत है। तो हो सकता है कि मुहर्रम के वजह से ये गांव में रुक जाए, मुहर्रम के बाद में निकलेंगे। खैर चले जो भी है, वीडियो आएगा तो देखेंगे, उसमें से डिस्कस कर लेंगे। अभी इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।